A very good morning all of you. Bansur PG college की ऑनलाइन क्लास में आपका वेलकम है। आज की ऑनलाइन क्लास में हम BA part third English literature के paper first poetry and drama में से हिरोशिमा नामक पोइम, जो कि अज्ञेय नामक पोइट जिसका फुल नेम है सच्चिदानंदा हीरानंदा वात्स्यायन अज्ञेय है। हिरोशिमा नामक पोइम जिसके पोइट अज्ञेय है। अज्ञेय जी का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय की फेमस पोइम हिरोशिमा के बारे में आज हम डिटेल से पढ़ेंगे। सर्वप्रथम हम अबाउट द पोइट, कवि के बारे में जानते हैं। अज्ञेय जिनका फुल नेम, जिनका पूरा नाम सच्चिदानंदा हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। अज्ञेय जिनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। अब हम इनके बॉर्न, इनके जन्म की बात करते हैं तो इनका जन्म हुआ था सेवन मार्च नाइनटीन इलेवन, सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह को इनका जन्म हुआ था। अब हम बात करें कि इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, तो इनका जो बॉर्न प्लेस है, इनका जन्म हुआ था कुशीनगर देवरिया इन यूपी। कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। अब हम बात करते हैं कि ये जो पोइट है इनकी डेथ कब हुई थी, इनकी डाइट कब हुई थी। तो इनकी डेथ हुई थी fourth fourth April nineteen eighty seven in Delhi. इनकी मृत्यु हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी को न्यू दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई थी। अब हम अज्ञेय जी के बारे में थोड़ा सा और डिटेल से जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो पोइट है अज्ञेय, जिनका फुल नेम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ये इनका प्रोफेशन क्या क्या है, इनका ऑक्यूपेशन क्या है। तो हम ये जानते हैं कि he was an Indian writer, poet, novelist, literary critics, translist, sorry translator, journalist. तो इनका प्रोफेशन क्या क्या था? ये एक इंडियन राइटर थे, पोइट थे, नॉवेलिस्ट थे, लिटरेरी क्रिटिक थे, ट्रांसलेटर थे और जर्नलिस्ट थे। अब हम इनकी फेमस जो वर्क रिटर्न है, इनके जो फेमस कार्य हैं जो इनके द्वारा लिखे गए हैं, उनके बारे में भी हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो इनके द्वारा जो फेमस कार्य हैं, फेमस जो रचनाएँ लिखी गई हैं, उनमें है शेखर एक जीवनी, शेखर एक जीवनी। सेकंड है prison days and other poems. Third है तार सप्तक। ये इनके द्वारा फेमस कार्य लिखे गए थे। अब हम आते हैं हिरोशिमा नामक पोइम के बारे में डिस्कस करते हैं। पोइम को स्टार्ट करने से पहले हम इसके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि हिरोशिमा नामक जो पोइम है इसका बैकग्राउंड क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सिक्स्थ अगस्त 1945, 6 अगस्त 1945 को मित्र राष्ट्र की फौजों के द्वारा जो अमेरिका के नेतृत्व में लड़ रही थी, जापान के नगर हिरोशिमा पर एटम बम गिराया गया। दूसरा एटम बम नागासाकी नामक नगर पर नाइन्थ अगस्त 1945 को गिराया गया। 9 अगस्त 1945 को जापान का जो दूसरा नगर है नागासाकी, इस पर अमेरिका द्वारा बम गिराया गया, जिसने जापान को आत्मसमर्पण करने को मजबूर कर दिया। और इस प्रकार से सेकंड वर्ल्ड वॉर 1939 से 1945, द्वितीय विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 तक लड़ा गया, उसका अंत हो गया। जापान के समर्पण के साथ ही द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति हो गई। जापानियों ने 14 अगस्त 1945 को आत्मसमर्पण कर दिया। 14 अगस्त 1945 को जापान ने समर्पण कर दिया। हिरोशिमा नामक पोइम के जो पोइट है अज्ञेय, अज्ञेय ने हिरोशिमा पर इस बम गिराए जाने की ये जो पूरी घटना है इस कविता में वो क्या करते हैं, इस कविता में डिस्कस करते हैं। अज्ञेय ने यह कविता हिरोशिमा की अपनी जो यात्रा है वहाँ से लौटकर आने के पश्चात भारत में इसको लिखा।
उन्होंने वहाँ की सारी विस्तारपूर्ण जो जानकारी है उस जानकारी को इसने इकट्ठा कर लिया और इंग्लिश के जो पोइट है जिसका नाम है वर्ड्सवर्थ, उन्हीं की तरह उन्होंने शांतिपूर्ण वातावरण में अपनी इस इकट्ठी की हुई भावनाओं को इस कविता में व्यक्त कर दिया। वे उस शहर की वास्तविक घटना का जहाँ पर कि ये जो बम गिराया गया था और इसके साथ-साथ जो वहाँ के लोगों पर इसका प्रभाव पड़ा उसका पूरा वर्णन ये अघेया साहब इस पोएम में करते हैं। वे वहाँ क्या हुआ और किस प्रकार से हुआ उसका वास्तविक हालचाल, ये जो रिवर रियल सिचुएशन है तथा इसके साथ ही हिरोशिमा के नागरिकों पर इसका क्या दुखद प्रभाव पड़ा, इसका ये संपूर्ण क्या करते हैं इसमें वर्णन करते हैं। और ये माना जा रहा है कि इस पोइम को अघेया साहब ने लिखा है। इस पोइम में जो जापान के हिरोशिमा नामक नगर पर अमेरिका के द्वारा बम गिराया गया, इस बम से लगभग एक लाख साठ हजार लोग इसमें मारे गए थे। तो आइए अब हम डिस्कस कर लेते हैं इस पोइम के बारे में। चलो अब हम पोइम को क्या करते हैं, रीड करते हैं। On this day the sun appeared no not slowly over the horizon. Horizon, horizon, इस होराइजन का मतलब होता है क्षितिज। होराइजन का क्या अर्थ होता है, क्षितिज। ऑन this day, इस दिन, किस दिन की बात कर रहा है यहाँ पे पोइट? यहाँ पर जो पोइट है जिसका नाम है अघेया, वो ऑन this day, इस, इस दिन की बात कर रहा है जिस दिन अमेरिका के द्वारा जापान के जो हिरोशिमा नामक नगर है जिस पर ये बम गिराया गया था, उस दिन की बात कर रहा है। वो दिन कौन सा था जिस दिन अमेरिका के द्वारा जापान के इस नगर पर बम गिराया गया था? वो दिन था सिक्स अगस्त 1945, यानी कि 6 अगस्त 1945 की इसमें ये जो पोइट है वो बात कर रहा है। On this day the sun appeared no not slowly over the horizon. इस दिन यानी कि 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा नामक नगर पर एटम बम गिराया।
इसमें कि सूर्य प्रकट नहीं हुआ था और न ही यह धीरे धीरे क्षितिज से निकला, यानी कि उस दिन सूर्य पूर्व दिशा से उदय नहीं हुआ। But right in the city square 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 का मतलब होता है वर्गाकार या बीचों बीच। But right in the city square, लेकिन यह तो शहर के बीचों बीच या शहर के लगभग मध्य में था। A blast of dazzle poured over. Blast का मतलब होता है विस्फोट होना। ब्लास्ट का मतलब क्या होता है? विस्फोट हुआ। डेजिल का मतलब होता है अत्यधिक चमत्कार, सॉरी अत्यधिक चमकदार या चकाचौंध प्रकाश। पावर्ड ओवर, एक विस्फोट हुआ और अत्यधिक प्रकाश चारों तरफ फैल गया। Not from the middle sky, यह प्रकाश यानी कि यह विस्फोट या यह प्रकाश आकाश के मध्य में नहीं हुआ। But from the earth torn raggedly open. Raggedly, raggedly यहाँ पे जो शब्द आया है R A double G E D L Y, raggedly का यहाँ अर्थ होता है उधेड़ कर रख देना या उधेड़ कर कटे पिटे टुकड़े कर देना। टॉर्न का मतलब होता है बदल देना। टॉर्न का क्या अर्थ होता है? बदल देना। इस लाइन का अर्थ होता है कि बल्कि यह पृथ्वी पर विस्फोट हुआ जिसने इस पृथ्वी को कटे फिटे टुकड़ों में बदल दिया। Human shadows dazed and lost pitched in every direction. Pitched, pitched का मतलब होता है अचानक इधर उधर दौड़ना, अचानक इधर उधर दौड़ना। इस लाइन का अर्थ होता है कि एटम बम फटने से मनुष्य की जो शैडोज है, मनुष्य की जो छाया है, मनुष्यों की जो परछाई है, वो अचानक इधर उधर उड़ रही थी और कहीं खो रही थी, और यह सब सभी दिशाओं में हो रहा था। इन एवरी डायरेक्शन का मतलब होता है सारी दिशाओं में होना। This blaze not risen from the east, यह चमक यह जलता हुआ सूर्य पूर्व दिशा से नहीं उठी थी, यानी कि यह जो चमक है या यह जो सॉरी ज्वाला है, ब्लेज का मतलब होता है ज्वाला, पूर्व दिशा से नहीं उठी थी। Smashed in the city's heart. Smashed, smashed का मतलब होता है नष्ट करना। स्मेश्ड का मतलब क्या होता है? नष्ट करना। In the city's heart, city's heart का मतलब होता है शहर का हृदय, शहर का मध्य भाग। हाँ, इसका मतलब होता है कि इसने तो शहर के हृदय को ही नष्ट कर दिया था, इसने तो शहर के हार्ट को ही क्या कर दिया था, नष्ट कर दिया था। An immense wheel of death swart suncor. Suncor का मतलब होता है suncor, S U N C R, suncor का मतलब होता है बहुत सारे सूर्य, बहुत सारे सूर्य। An immense wheel of death, इसका मतलब होता है मृत्यु का महान चक्र या मृत्यु का चक्र या मृत्यु का पहिया, मृत्यु का महान चक्र या इसको क्या कहेंगे, पहिया। Swart suncor spinning down and apart in every direction. इन दोनों लाइनों का मतलब होता है कि एटम बम ने इतना ताप उत्पन्न कर दिया था कि यह अनेक सूर्यों के समान था। यानी कि ये लग रहा था कि केवल एक सूर्य नहीं था, बल्कि पता नहीं कितने सारे सूर्य थे, कितने सारे सूरज थे, जिनका जो तापमान है वो इतना ज़्यादा लग रहा था कि वहाँ का जो तापमान है इतना ज़्यादा लग रहा था कि ये तापमान एक सूर्य के समान नहीं है, पता नहीं कितने ही सूर्य सूरज हैं। यह तो एक प्रकार सॉरी यह तो एक मृत्यु के चक्कर के समान था जो सारी दिशाओं में घूम रहा था और हजारों लोगों को काल के मोह में पहुंचा रहा था। Instant of a sun's rise and set. Instant, instant का मतलब होता है मोमेंट, मोमेंट का मतलब होता है पल या क्षण। Instant of a sun rise and set, यह एटम बम की तुलना सूर्य से की गई है। एक पल में यह उदय हुआ और अस्त हो गया। Vision annihilating Vision annihilating flare one compressed noon. Vision annihilating, vision annihilating, vision vision annihilating का मतलब होता है दृष्टि को समाप्त करने वाला। फ्लेयर का मतलब होता है अचानक। फ्लेयर का मतलब क्या होता है? अचानक धधकना। कंप्रेस्ड नून, कंप्रेस्ड नून का अर्थ होता है संक्षिप्त दोपहर। कंप्रेस्ड नून का मतलब क्या होता है? संक्षिप्त दोपहर। हाँ, इस लाइन का अर्थ होता है उस एटम बम के विस्फोट होने पर जो अचानक धधकती हुई चमक उत्पन्न हुई, जो हमारी दृष्टि को समाप्त करने वाली चमक थी, वो ऐसे प्रतीत हो रही थी जैसे दोपहर की धूप की चमक होती है। अतः इस एटम बम के विस्फोट से जो चमक उत्पन्न हुई उसको संक्षिप्त दोपहर की संज्ञा दी गई। And then it was not human shadows that lengthened pale and died. Length का मतलब होता है लंबा। लेंथ का मतलब क्या होता है? लंबा। इस लाइन का अर्थ होता है कि यह मनुष्य की छाया नहीं थी, यह तो एक बड़ा विस्फोट था जिसने लाख, जिसमें लाखों लोग झुलसकर मर गए। It was man suddenly become as mist then gone. Mist का मतलब होता है कोहरा। मिस्ट का मतलब क्या होता है? कोहरा। इस लाइन का अर्थ देखते हैं कि अचानक लोग कोहरे में बदल गए और फिर राख होकर रह गए, यानी कि सब कुछ नष्ट हो गया। The shadows, the shadows stay burned on rocks, stones of these vacant street. Burned का मतलब होता है जली हुई। ब्रंड का मतलब क्या होता है? जली हुई। रॉक्स का मतलब होता है चट्टाने, स्टोन्स का मतलब होता है पत्थर। वेकेंट स्ट्रीट, वेकेंट स्ट्रीट का अर्थ होता है खाली गलियाँ, खाली गलियाँ। इस लाइन का अर्थ होता है कि छाया ने एक निशान के रूप में या एक चिन्ह के रूप में जली हुई चट्टान पर और खाली गलियों पर छोड़ दिया।
A sun conjured by man converted man to air, to nothing white shadows shine on the black rock, give back man's witness to himself. A sun conjured by man, a sun conjured by man converted man to air. Conjured का मतलब होता है निर्मित होना। कंजूर्ड का मतलब क्या होता है? निर्मित होना। कन्वर्टेड का मतलब होता है बदल देना, टू एयर। इसका मतलब होता है कि मनुष्य द्वारा बनाया गया सूर्य या ये एटम बम। सूर्य यहाँ पर सूर्य किसके लिए आया? उस एटम बम के लिए आया, उस अणु बम के लिए आया जिसने लोगों को वायु में क्या कर दिया? बदल दिया, परिवर्तित कर दिया। To nothing white shadows shine on the black rock, give back man's witness to himself. इस लाइन का अर्थ होता है कि उस एटम बम से सब कुछ क्या हो गया? नष्ट हो गया, कुछ नहीं बचा। यहाँ तक कि जो चट्टाने हैं वो भी जल गई, जिस पर विनाश के निशान हैं वो शेष रह गए, निशान बच गए, जो कि मनुष्यों के खुद के लिए गवाह थी। Man's witness to himself, last line है, नीचे नीचे देखना, मैंस विटनेस टू हिमसेल्फ। इसका क्या अर्थ होता है कि मनुष्य के खुद के लिए वो क्या थी? गवाह बन गई थी।